Hello guys, welcome back to our channel Code with Med. और आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है analogy, जो कि कंसेप्ट दिया गया था बाय boenninghausen साहब। तो सबसे पहले हम analogy का क्या मतलब है ये जान लेते हैं। तो a comparison between two things that shows a way in which they are similar, ये इसका मीनिंग है। इसमें ये जो है ये ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब होता है एग्रीमेंट या फिर कॉरेस्पॉन्डेंस इन डिटेल। अब हम homoepathy से रिलेटेड बात कर रहे हैं क्योंकि जो analogy है वो हमारे boenninghausen साहब ने दी थी, जो कि हमारे एक स्टालवर्ट हैं, होम्योपैथिक स्टालवर्ट हैं। तो अब analogy homoepathy में क्या मतलब रखता है वो हम देखते हैं। तो सबसे पहले ये किसने दिया था? ऑब्वियसली कि बैरन क्लेमेंस मारिया फ्रांस वॉन boenninghausen साहब ने दिया था उनकी repertory थेराप्यूटिक पॉकेट बुक में, जो कि पब्लिश हुई थी 1846 में। अब इसमें हमें analogy कहाँ पर देखने को मिलती है, तो जो introductory part है repertory का, उसमें हमें analogy के बारे में जानने का मौका मिलता है। तो ये जो इसका फिलोसफिकल पार्ट है repertory का, या जो जिस फिलॉसफी पे ये repertory बनी है, उनमें से एक पॉइंट है doctrine of analogy. और ये analogy का कंसेप्ट पहले उनकी किसी भी repertory में नहीं मेंशन किया गया था ना। तो अब इस introductory में पार्ट में जो boenninghausen साहब हैं वो क्या-क्या कहते हैं, अब वो भी थोड़ा देख लेते हैं। तो सबसे पहले जिससे उनको ये पता चला कि ऐसा कोई कंसेप्ट भी होता है, तो introductory part में वो बात करते हैं art of physician in taking case, जहाँ पे उन्होंने बात करी है सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव सिम्टम्स की, कि आप सब्जेक्टिव सिम्टम कैसे निकाल रहे हो वो आपकी आर्ट है, एक फिजिशियन की आर्ट है, और जितनी पावर चाहिए ऑब्जर्व करने के लिए वो भी एक आर्ट है। तो इन दोनों को मिला के हम क्या बनाते हैं, एक केस कंप्लीट करते हैं। इसके बाद उन्होंने बात करी है जो हम डिफ़िकल्टीज, अ, फेस कर सकते हैं getting clear cut picture from patient in spite of best case taking. तो अब इसमें क्या-क्या डिफ़िकल्टी आ सकती है कि कहीं पर हमें लोकेशन नहीं मिली है सही से, कहीं पर हमें सेंसेशन सही नहीं दे रखी, और कहीं-कहीं पर जो मोडालिटी है वो लैकिंग, अ, स्किल्स जो है पेशेंट के अंदर वो लैक कर रही हैं ऑब्जर्वेशन की स्किल्स, उसकी वजह से हमें मोडालिटीज़ नहीं मिल पाई।
तो ये हमारी डिफ़िकल्टीज हो सकती हैं केस टेकिंग के दौरान, इनकम्प्लीट सिम्टम का कॉज हो सकता है पेशेंट का ऑब्जर्वेशन स्किल लैक होना। तो जो पेशेंट है वो अगर उसकी ऑब्जर्वेशन स्किल नहीं है तो वो ऑल्टरनेटिंग स्टेट नहीं बता पाएगा, टाइम नहीं बता पाएगा, ailment forms and etcetera etcetera, बहुत सारी चीज़ें जो हमें इम्पॉर्टेंट होती हैं केस टेकिंग के दौरान वो नहीं बता पाएगा। अब ये बात तो रही कि जब पेशेंट आ रहा है, अब हमारे पास तो अदर सिम्टम्स कहाँ से भी एक और सोर्स होता है जो कि है ड्रग प्रूविंग का सोर्स। अब उसमें भी पाया गया है कि जो प्रूवर का पार्ट है उसमें भी ऑब्जर्वेशन स्किल की लैकिंग है, जिसकी वजह से जो डेफिशिएंसी कर रहा है हमारी मटीरिया मेडिका में। तो उन्होंने पाया कि ऑक्सिलरी मॉडिफिकेशन और concomitant symptom both are the real deficiency of our materia medica. Now अब एक कंप्लीट सिम्टम क्या होता है पहले हम ये जानते हैं, फिर हम जानेंगे कि एक कंकॉमिटेंट क्या होता है। तो सबसे पहले कंप्लीट सिम्टम के लिए आपको चाहिए location, sensation, modality and concomitant. अब कंकॉमिटेंट क्या है? कोई भी सिम्टम जो कि कोएग्जिस्ट कर रहा है किसी और सिम्टम के साथ, जो कि उसके ना तो एनाटॉमिकली प्लेन पे सेम है, ना वो फंक्शनल प्लेन पे सेम है, और सेम टाइम पे ही हो रहा है दूसरे सिम्टम के साथ। जैसे कि अगर कोई पेशेंट आता है हेडेक का कंप्लेन लेके, उसने हमें सब कुछ बताया, लेकिन उसने बताया कि डॉक्टर साहब मैं, मेरे जब सर में दर्द होता है तो मेरे लेफ्ट नी में भी पेन होता है, तो ये हमारा कंकॉमिटेंट सिम्टम हो गया चीफ कंप्लेंट के साथ। नाउ तो अब जो boenninghausen साहब थे वो इनकम्प्लीट कंप्लीट कर क्यों रहे थे? अब आती है analogy क्या होती है, वो हम स्टार्ट करते हैं अपनी पीपीटी में। तो boenninghausen साहब ने देखा कि जो सिम्टम इनकम्प्लीट स्टेट में है उसको हम कंप्लीट कर सकते हैं बाय analogy, अगर हम ऑब्जर्व करें कंडीशंस को अदर पार्ट पे सेम केस की। ठीक है, अब इससे कंफ्यूजन क्या हुई? अब इसको हम सिंपल पहले तो लैंग्वेज में समझते हैं एक सेंटेंस में। analogy क्या है? What is to part is to body. तो जो मोडेलिटी होती है वो एक पर्टिकुलर सिम्टम के लिए एप्लीकेबल नहीं है, लेकिन दूसरे सिम्टम में भी एप्लीकेबल हो सकती है अगर वो पर्सन सेम है तो। ठीक है, तो अब इससे आपको analogy में थोड़ा बहुत कंफ्यूजन हो रहा होगा और grand generalization में भी, तो वो हम आगे देखेंगे। ठीक है कि क्या डिफरेंस होता है दोनों में, एग्जाम्पल्स के साथ देखेंगे।
अब ये analogy के प्रिंसिपल लगा के उन्होंने देखा कि भाई अब मेरे को जो भी मेरा क्लिनिकल का ऑब्जर्वेशन है वो मेरी अच्छी हो रही है, मेरे को कंप्लीट सिम्टम मिल रहा है, मेरे जो इनकम्प्लीट सिम्टम थे वो कंप्लीट हो गए हैं। और यही उन्होंने एक्सप्लेन किया हमारे master हैनीमन के एक कोट से कि it is a patient who is sick not his body part. ठीक है, कोई भी पेशेंट हमारे पास आता है वो फ्रेगमेंटेड पोर्शन लेके ही आता है केस के, उसको कंप्लीट हम करते हैं अपनी ऑब्जर्वेशन से, एग्जामिनेशन से, इन्वेस्टिगेशन से। तो वैसे ही जो BTP है वो हमें कंप्लीट करने में हेल्प करती है सिम्टम को, जो कि हमें स्कैटर्ड मिलते हैं ना। अब मैंने जैसे आपको बोला कि he was able to complete his symptom, और, और जो उन्होंने बोला कि टोटलिटी, उन्होंने एक लाइन कोट करी कि a totality is to the disease what the man the ego is to his organism. Okay, ये उनकी एक कोटेड लाइन है। प्लस उसके बाद उन्होंने बताया कि जो टोटलिटी है वो हमारी जनरल से, पर्टिकुलर से, प्लस कंप्लीट सिम्टम से बनती है, जो कि है location, sensation, modality and concomitant. Now जो मैंने आपको बोला कि analogy और grand generalization में आपको डिफरेंस बताऊंगी, तो ये रहा वो स्लाइड। तो क्या डिफरेंस है एक्चुअल में? तो analogy जैसे कि हमने पढ़ा what is to part is to body, और grand generalization क्या है कि कोई भी सेंसेशन या मोडालिटी किसी एक सिम्टम की या किसी पार्ट की हम उसको यूज़ कर सकते हैं किसी और सिम्टम को या किसी और पार्ट के सिम्टम को कंप्लीट करने में, ताकि हमें एक कंप्लीट सिम्टम मिल जाए। ठीक है, grand generalization उन्होंने ये बोला कि एक अगर कंप्लीट सिम्टम में ही मिलेगा तो वो itself is a grand totality या itself is a grand symptom, जिसे हमें लेना बहुत इम्पॉर्टेंट हो जाएगा और जो कि बहुत ज़्यादा मार्क्ड होगा। और analogy, अब पहले हम grand generalization देख सकते हैं कि एग्जाम्पल के तौर पे कि ए पेशेंट आया, उसके दो सिम्टम थे ए एंड बी। अब जो ए सिम्टम था उसमें हमें सिर्फ सेंसेशंस मिलती हैं और मोडालिटी नहीं है कोई स्पेसिफिक, लेकिन जो बी सिम्टम है उसमें हमें उसमें सेंसेशन नहीं मिल रही लेकिन मोडालिटी मिल रही है। तो हम क्या करेंगे, इनको वाइस वर्सा कर देंगे, जिसकी सेंसेशन है उसको, जिसमें नहीं है उसको उसको फिल कर देंगे और जिसमें मोडालिटी नहीं है उसको फिल कर देंगे। ठीक है, क्योंकि सेंसेशन और मोडालिटी हम वाइस वर्सा कर सकते हैं अगर हमें इनकम्प्लीट सिम्टम मिल रहा है तो। अब analogy में ऐसा नहीं है, analogy में है कि एक पेशेंट आया, उसने बोला ए एंड बी, हमारा सिम्टम है, ठीक है, तो हम ए और बी को कंबाइन करके एक टोटलिटी बनाएंगे एज अ होल, ठीक है। हम सिर्फ एक सिम्टम नहीं ले रहे हैं इसमें, ना ही हम उस एक सिम्टम को कंप्लीट कर रहे हैं, बट एज अ होल हम लेते हैं दोनों सिम्टम को और इससे हम एक टोटलिटी बनाते हैं। तो ये था analogy और grand generalization. प्लस इसके कुछ critisism भी आए analogy के, जो कि हमारे केंट साहब और हेरिंग साहब ने दिए, क्योंकि उनकी जो फिलॉसफी थी वो बेसिकली जनरल्स टू पर्टिकुलर्स थी, और यहाँ पे boenninghausen साहब ने बात करी थी grand generalization की, या फिर जो एक पर्टिकुलर सिम्टम जिसको हम एज अ टोटलिटी ले सकते हैं वो एक ग्रेट टोटलिटी बना सकते हैं।
homoeopathy रिलेटेड कंटेंट देखने के लिए आप इस पेज को सब्सक्राइब कर सकते हैं, इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, अपनी क्यूरीज कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं और इसको अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं। Thank you.